बच्चों welcome back to the yet another session. और अभी हम लोग करने वाले हैं स्टैटिस्टिक्स की शुभ शुरुआत। स्टैटिस्टिक्स जो तुम्हारा सेकंड मेजर पोर्शन है बोल सकते हैं, ठीक है, जहां पर हम लोगों को बहुत सारी चीजों के बारे में, हम लोगों को स्टैटिस्टिक्स की थ्योरी के ऊपर डिस्कस करना है, उसके बाद हम लोगों को मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के ऊपर डिस्कस करना है, फिर डिस्पर्जन करना है, कोरिलेशन, रिग्रेशन और भी बहुत कुछ ऐसा। तो ये स्टैटिस्टिक्स तुम्हारा सेकंड मेजर पोर्शन बनता है। और मैं बता दूं तुम लोगों को स्टैटिस्टिक्स अच्छे से कर लेना कि जो बच्चों को लास्ट में मैथ्स साथ छोड़ देता है उनका हाथ स्टैटिस्टिक्स पकड़ लेता है, जिनका साथ मैथ्स मैथ्स छोड़ देता है उनका साथ स्टैटिस्टिक्स पकड़ लेता है। भैया मैथ्स साथ छोड़ ही नहीं रहा हमारा, इतने अच्छे से फीड किए हो आप, इतने अच्छे से फीड किए हो कि अब तो छोड़ ही नहीं रहा वो साथ, अब तो बेस्ट फ्रेंड मित्र बन गया है भैया, मित्रगण, बहुत अच्छा दोस्ती हो गया हम लोग का मैथ्स के साथ। मैं बोला तब तो बहुत अच्छी बात है जी। चलो anyway, statistical description of data, मतलब हम लोगों का जो प्योर थ्योरी कंटेंट है स्टैटिस्टिक्स का वो हम लोग को डिस्कस करना है। आने वाली आ, दो या तीन क्लास में भी ये पूरी थ्योरी की होने वाली है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग आएंगे मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग न्यूमेरिकल पोर्शंस पे, जहां हम लोगों का कैलकुलेटर यूज होगा एक्चुअल में, ठीक है। बाकी अभी हम लोगों को स्टार्ट करना है यहाँ से थियोरेटिकल फ्रेमवर्क से। तो देखो जरा, statistical description of data, introduction. तो स्टैटिस्टिक्स का मतलब क्या होता है भैया? स्टैटिस्टिक्स का मतलब जो है यहाँ पर मैंने नीचे लिख के रखा है, प्लूरल फॉर्म और सिंगुलर फॉर्म में दोनों अलग अलग होता है, ठीक है। पर ये जो स्टैटिस्टिक्स वर्ड है वो अलग अलग भाषाओं में अलग अलग तरीके से डिराइव हुआ है। तो देखो, the word statistics has been derived either of the following Latin word status which means a political state. तो पहला है लैटिन वर्ड, मतलब स्टैटिस्टिक्स वर्ड एक लैटिन वर्ड से आया है जिसका नाम है स्टेटस और उसका मीनिंग क्या होता है, पॉलिटिकल स्टेट। इटालियन वर्ड जिसका नाम है स्टैटिस्टा, ठीक है। जर्मन वर्ड जिसका नाम है स्टैटिस्टिक, फ्रेंच वर्ड जिसका नाम है statistiques, and the word statistics is use in two different sense, singular और प्लूरल, ठीक है। ये तो तुम लोग को याद रखना है, है ना, और कोई बात ही नहीं है कि लैटिन, इटालियन, जर्मन और फ्रेंच अलग अलग शब्दों को से जो डिराइव होके लास्ट फाइनल शब्द जो बनता है ना, फाइनल प्रोडक्ट, वो स्टैटिस्टिक्स शब्द बना। तो इसमें सब में अलग अलग जो है उसका यूज किया गया वर्ड्स का। चलो, तो स्टैटिस्टिक्स हम लोग दो तरीके से पढ़ सकते हैं, एक हम लोग प्लूरल सेंस से और एक होता है सिंगुलर सेंस से। प्लूरल सेंस क्या बोलता है, कलेक्शन ऑफ न्यूमेरिकल फैक्ट्स, और सिंगुलर सेंस क्या बोलते हैं, स्टडी ऑफ स्टैटिस्टिकल मेथड। मतलब जब मैं स्टैटिस्टिकल डेटा को कलेक्ट करूंगा, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स यूज क्यों होता है, देखो समझो मेरी बात। जैसे मेरे को किसी चीज का कंक्लूजन ड्रॉ करना है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो मेरे लोकेलिटी में कितने ऐसे बच्चे हैं जो 20 साल से कम की उम्र के हैं, ठीक है, और उन और वो कोई क्या बोलते हैं आ, वो कर रहे हैं कॉलेज में कॉमर्स स्ट्रीम में पढ़ाई कर रहे हैं, ये मेरा सर्वे है, ठीक है। मेरे को ये सर्वे करना है कि कैसे कौन से बच्चे जो 20 साल से कम की एज के हैं और किसी कॉलेज में कॉमर्स स्ट्रीम की पढ़ाई कर रहे हैं मेरे एरिया में, तो मैं अपने एरिया में डेटा कलेक्ट करना चालू करूंगा। मैं सबके घर में जाऊंगा, मैं दरवाजा खटखटाऊंगा, और बचपन में जैसे हम लोग करते हैं दरवाजा खटखटा के भाग जाते थे, ये खटखटाए और तुरंत अपने घर में घुस गए, ठीक है। फिर उसके ऐसे झांकते थे, तो याद तो नहीं रहा बाहर।
और उन्हीं आंटी के घर में ये काम करते थे जो आंटी हम लोग को सबसे ज्यादा डांटती थी, है ना, जो आंटी हम लोग को सबसे ज्यादा डांटती थी, ये यहाँ मत खेलो, जाओ अपने घर में खेलो, यहाँ नहीं हल्ला करना, ऐसे वो उन्हीं आंटी से हम लोग ऐसे ही करते थे बदला, है ना। तो खटखटाए और भाग गए तुरंत, ऐसा। तो वो चीज पर ये नहीं करेंगे, इस बार खटखटा के और खड़े रहेंगे, बोलेंगे आंटी हाँ बेटा बताओ, आंटी आपके घर में कोई ऐसा बच्चा है क्या जो 20 साल से कम का है और कॉमर्स स्ट्रीम में कॉलेज में पढ़ाई कर रहा है? तो आंटी बोलेगी यस है एक बच्चा। तो मैं वहां लिख दूंगा हाँ भाई एक बच्चा है, उसका नाम पता है, एड्रेस लिख लूंगा, एक डेटा कलेक्ट हो गया। ऐसे करके अपने पूरे एरिया में मैं घूमूंगा हर जगह और ये डेटा मैं कलेक्ट करूंगा। तो स्टैटिस्टिक्स इन प्लूरल सेंस का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ न्यूमेरिकल फैक्ट्स। मैं फैक्ट्स को इकट्ठा कर रहा हूं, अब चाहे मैं प्राइमरी डेटा से करूं सेकेंडरी डेटा से। अब ये प्राइमरी सेकेंडरी क्या होता है ये बाद में बात करेंगे इसके ऊपर। पॉइंट ये है कि अगर मैं कोई डेटा कलेक्ट कर रहा हूं, न्यूमेरिकल फैक्ट्स कलेक्ट कर रहा हूं, तो वो है स्टैटिस्टिक्स इन प्लूरल सेंस, ठीक है। फिर आता है स्टैटिस्टिक्स इन सिंगुलर सेंस। तो सिंगुलर सेंस में क्या होता है, स्टडी ऑफ स्टैटिस्टिकल मेथड, मतलब स्टैटिस्टिकल मेथड्स को लगाना। स्टैटिस्टिक्स के अंदर हम लोग बहुत सारे मेथड्स पढ़ते हैं। टेबल में डेटा को जमा दो, फिर उसका मीन निकाल लो, मोड निकाल लो, मीडियन निकाल लो, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लो, मीन डेविएशन निकाल लो, कोरिलेशन रिग्रेशन एनालिसिस कर लो, इंडेक्स नंबर निकालो, बहुत सारी चीजें होती है स्टैटिस्टिक्स के अंदर। स्टैटिस्टिक्स अपने आप को बहुत वाइड स्कोप में डाल के रखा है, मैथ्स वैथ्स सब इंक्लूड हो गया इसके अंदर। पॉइंट ये है डेटा को कलेक्ट करके उस डेटा को एनालाइज करना, तो ये होता है स्टैटिस्टिक्स इन प्लूरल सेंस और स्टैटिस्टिक्स इन सिंगुलर सेंस। तो यहाँ डेफिनेशन भी लिखी है, देखो, it refers to numerical data collected in a systematic manner with some definite aim और ऑब्जेक्ट इन व्यू, ठीक है। तो जब मैं कोई न्यूमेरिकल डेटा कलेक्ट कर रहा हूं एक सिस्टमेटिक मैनर में और मेरे पास एक डेफिनेट एम है, क्या है मेरा एम, क्या है या मेरा ऑब्जेक्ट क्या है, मैं क्या बोल सकता हूं कि मुझे जानना है कि मेरे एरिया में कितने ऐसे पर्सन रहते हैं जो 20 ईयर से कम है और कॉमर्स स्ट्रीम में कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। ये मेरा एम था। तो एक डेफिनेट एम होना चाहिए और उसी एम को ध्यान में रखते हुए जब मैं न्यूमेरिकल डेटा कलेक्ट करने घर के बाहर निकलूंगा, मैं उसको बोलूंगा स्टैटिस्टिक्स इन प्लूरल सेंस, ठीक है। देखो example, the number of person suffering from malaria in different colonies of Delhi और number of unemployed girls in different states of India and so on, ठीक है। तो ये क्या कर रहा हूं मैं, डेटा कलेक्ट कर रहा हूं, देखो ना न्यूमेरिकल डेटा कलेक्ट कर रहा हूं, कितने लोगों को मलेरिया है दिल्ली में, ठीक है, कितनी अनएम्प्लॉयड गर्ल्स है डिफरेंट स्टेट्स ऑफ इंडिया में, ठीक है, for a purpose of, uh, research, okay. फिर सिंगुलर फॉर्म में आते हैं। The word statistics mean the science of statistics that deals with the principal device and statistical method of collection, analyzing, interpretation of numerical data. तो एक बार मेरा डेटा कलेक्ट हो गया, एक बार मेरा डेटा कलेक्ट हो गया, तो अब इस डेटा को करूंगा ना यार, कुछ तो काम है इस डेटा का, कलेक्ट क्यों किया हूं मैं, कुछ तो काम है मेरे को, हाँ मेरे को कुछ स्टडी करनी है। अब ये जो मेरे को स्टडी करनी है ना, ये स्टडी करने के लिए हो सकता है मेरे को एवरेज की जरूरत हो, या मेरे को वो देखना हो डिफरेंस क्या आ रहा है तो मेरे को स्टैंडर्ड डेविएशन मीन डेविएशंस की जरूरत हो डेविएशंस निकालने के लिए, या मेरे को फ्यूचर फोरकास्टिंग करनी है तो मेरे को रिग्रेशन की जरूरत हो, या मेरे को किसी दो डेटा, डेटा के बीच में रिश्ता निकालना है तो मेरे को कोरिलेशन की जरूरत हो। ये सब चैप्टर हमको पढ़ना भी है ना अभी। तो पॉइंट ये है कि एक बार डेटा को कलेक्ट कर लूं स्टैटिस्टिक्स इन प्लूरल सेंस के अंदर, तो अब सिंगुलर सेंस पे आऊंगा जहां पर मैं कलेक्शन ऑफ डेटा की एनालिसिस, एनालिसिस करूंगा और इंटरप्रिटेशन करूंगा। पहले उनको तरीके से जमाऊंगा। मैं तो कॉपी में ऐसे लिख के आ गया था कि अरे भाई हाँ एक लड़का है, हाँ तीन नंबर गली में, एक लड़का है पांच नंबर गली, एक लड़का है शास्त्री नगर में, ठीक है, एक लड़का है क्या बोलते हैं वो इधर में, मतलब पूरा लिख लिया था कि हाँ भाई एक यहाँ है क्या है, ऐसे लिख के आ गया था। अब भाई ये तो डेटा तो डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में है ना, पैराग्राफ में थोड़ी चाहिए मेरे को। तुम लोगों को एक बात बताओ, मैं तुम लोगों को ऐसी पैराग्राफ पकड़ा दूंगा, बोलूंगा जाओ पढ़ के आओ, जाओ पढ़ के आओ, एक पूरा थियोरेटिकल कंटेंट दे दूंगा, बोलूंगा जाओ पढ़ के आओ, तुमको नहीं मजा आएगा पढ़ने में, तो अरे भैया क्या मजा आ रहा है, कुछ मजा नहीं आ रहा है, नहीं आहा बिल्कुल मजा नहीं आया, ऐसे बोलोगे तुम। वही अगर मैं तुमको टेबल में डाल के दे दूं, टेबल में अच्छे से सजा के दे दूं, अच्छे से हेडिंग वेडिंग लिख के दे दूं, तुम लोग दो मिनट में एनालाइज कर दोगे डेटा को। तो थ्योरी में दो नहीं एनालाइज होगा, उसको टेबुलर फॉर्म में डालो, उसका कुछ मीन मीडियन मोड वोड कुछ निकालो, स्टैटिस्टिकल टूल्स का यूज करो। इसका यूज करो, ये देखो प्रिंसिपल डिवाइसेस, प्रिंसिपल डिवाइस और स्टैटिस्टिकल मेथड का यूज करो, उस डेटा को एनालाइज करो, फिर इंटरप्रेट करो, फिर अपना रिजल्ट जो भी निकालना है निकालो। तो I think सबको क्लियर होगा what do you mean by statistics in singular form और प्लूरल फॉर्म। बोलो क्लियर है? फटाफट से बताओ क्लियर है? Statistics in singular form and plural form. Plural form में क्या करना है? डेटा को कलेक्ट करना है। सिंगुलर फॉर्म में क्या करना है? स्टैटिस्टिकल मेथड का यूज करना है, टैबुलेशन का यूज करना है, डायग्राम बनाना है, मीन मोड निकालना है और भाई अपने रिजल्ट्स को ड्रॉ करना है। That's it. चलो ओके भैया, फिर इसके बाद देखो statistics as a data in plural sense और एज अ सिंगुलर सेंस का मैंने डिफरेंस लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। सिंगुलर की स्पेलिंग यहाँ गलत है। Plural sense, singular sense refers to series of data, statistical method, ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी नेचर, तो प्राइमरी और सेकेंडरी के ऊपर मैं अभी आगे बात करूंगा, ठीक है। Scientific in nature, form of raw material, ठीक है, और form of tool applied to process the raw material, ठीक है। तो ये टूल्स के बारे में बात करता है, ये रॉ मटेरियल के बारे में बात करता है, मतलब जो डेटा, ठीक है, दैट्स इट। चलो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स के ऊपर बात करेंगे कि स्टैटिस्टिक्स के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो statistics are aggregate of facts, जो भी फैक्ट्स है उसको एग्रीगेट करके अपन एक मस्त डेटा बना लेते हैं, टेबुलर फॉर्म में या किसी भी फॉर्मेट में, डायग्रामेटिक फॉर्म में, पाई चार्ट के फॉर्मेट में, जिस भी फॉर्मेट में, हाँ, मीन निकाल लेते हैं। तो मीन क्या करता है, मीन का काम क्या होता है पता है? तो यार पूरा इतना लार्ज नंबर ऑफ डेटा का एक वैल्यू बताना, लाखों नंबर ऑफ डेटा का एक वैल्यू बताना होता है मीन का काम। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स में statistics are aggregate of facts, मतलब जो भी फैक्ट्स है तुमके तुम्हारे उसको एग्रीगेट करके बताता है स्टैटिस्टिक्स, पहला कैरेक्टरिस्टिक्स। दूसरा, Statistics are affected by large number of causes, ठीक है, it affected by large number of causes. Statistics जब हम लोग कर रहे हैं, मेरे को एक बात बताओ, मेरे को पाँच बच्चे हैं, मेरे, मेरे पाँच बच्चे मेरे पास पढ़ रहे हैं मान लो, और मेरे को जानना है कि ये पाँच बच्चों की परफॉर्मेंस कैसी है, मैं ऐसे ही निकाल दूँगा, मेरे को स्टैटिस्टिक्स की जरूरत क्या है, मैं ऐसे ही देखूँगा इन लोगों की क्या क्या परफॉर्मेंस चल रही है, मैं बता दूँगा। और यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स की बात करो तो वहाँ स्टैटिस्टिक्स मेरे को लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पाँच लोग हैं, और मेरे को पूरे इंडिया की पॉपुलेशन निकालनी है, मेरे को पूरे इंडिया का लिटरेसी रेट निकालना है, मेरे को पूरे इंडिया का डेथ, डेथ रेट निकालना है, बर्थ रेट निकालना है, ये सब चीजें करनी है। मेरे को एवरेज सैलरी निकालनी है पूरे इंडिया की, कि एक यूथ जो कि थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव की एज में है, ठीक है, या ट्वेंटी से थर्टी के एज में उनके एवरेज सैलरी क्या होती है, पूरे इंडिया के लेवल पे निकालना है। तब मेरे को स्टैटिस्टिक्स की जरूरत पड़ेगी लार्ज नंबर ऑफ कॉज, ठीक है, बात समझ में आती है? यस भैया। Next, statistics are always numerically express. Statistics को हमेशा नंबर फॉर्मेट में दिखाते हैं, लिख के नहीं दिखाते। स्टैटिस्टिक्स को हमेशा न्यूमेरिकल फैक्ट्स में हम लोग डिस्क्लोज करते हैं, भाई ये है तो देख लो, ये है, न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस होता है स्टैटिस्टिक्स हमेशा। Statistics should be enumerated और एस्टिमेटेड। स्टैटिस्टिक्स में आप जो भी कार्यक्रम कर रहे हो, पहली बात तो पूरा पूरा एस्टिमेशन पे बेस्ड है, पूरा एस्टिमेट्स है, कोई भी नहीं है, सिर्फ कंपैरिजन करने के लिए, सिर्फ कंपैरिजन को, अ, अंडरटेक करने के लिए स्टैटिस्टिक्स का यूज हम लोग करते हैं। Every data is estimated data, ताकि हम लोग देखो रेशियो चैप्टर में हम लोग पढ़े मैथ्स में कि जब हम लोगों को कोई दो चीज को कंपेयर करना है तो हमको उनको सेम ग्राउंड्स पे लाना है, सेम यूनिट्स पे लाना है। तो जब मेरे को किसी दो डेटा को भी कंपेयर करना है तो दो डेटा अपना एक डेटा उधर भगता है, एक डेटा इधर भगता है, तो मेरे को उसको सेम ग्राउंड पे लाना होता है, और सेम ग्राउंड पे लाने के लिए मेरे को स्टैटिस्टिक्स हेल्प करता है। फॉर एग्जाम्पल, दोनों डेटा को पाई चार्ट में डाल दो, दोनों डेटा को टेबुलर फॉर्म में कर दो, दोनों डेटा का मीन निकाल लो, मोड निकाल लो, मीडियन निकाल लो, स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन डेविएशन, ये सब निकाल लो, तो क्या हो जाएगा, ये भाई कंपेरेबल, कंपेरेबल ग्राउंड्स में आ जाएगा, ठीक है। फिर statistics should be collected in a systematic manner, okay. Statistics should be collected for a predetermined purpose, yes. और statistics should be placed in relation to each other, ठीक है। तो जो भी स्टैटिस्टिक्स का डेटा कलेक्ट होगा एक सिस्टमेटिक मैनर में, एक प्लान्ड मैनर में कलेक्ट होगा, ठीक है। प्रीडिटरमाइंड पर्पस होना चाहिए आपके पास कि आप डेटा कलेक्ट क्यों कर रहे हो, ठीक है। और statistics should be placed in relation to each other, मतलब आपका जो रिलेशनशिप है वो ड्रॉ हो जाना चाहिए कि अब भाई ये रिलेशनशिप आप क्या जोड़ना चाह रहे हो, किसको किससे जोड़ना चाह रहे हो, किसको किससे कंपेयर करना चाह रहे हो, क्या आप पिछले साल के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इस साल से कंपेयर करना चाह रहे हो या किसी और कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से कंपेयर करना चाह रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आपके कॉम्पिटिटर के साथ, तो वही है, ठीक है। तो ये बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं स्टैटिस्टिक्स के, ठीक है। अब आते हैं importance and scope of statistics, मतलब सिंपल शब्दों में स्टैटिस्टिक्स क्यों पढ़ रहे हैं, वाई, क्या स्कोप है। तो स्टैटिस्टिक्स का स्कोप देखो इकोनॉमिक्स के साथ, मतलब स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स को जब मैं जोड़ के पढ़ूँगा तब क्या होता है। पहला देखो कंजम्पशन, बोल रहे हैं statistical data of consumption enable us to find out the way in which people in a different strata of society spend their income. जैसे मान लो स्टैटिस्टिक का यूज करूँगा मैं for the purpose of consumption. Economics के अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं, कंजम्पशन पढ़ते हैं। क्या होता है कंजम्पशन? कि एक पर्टिकुलर व्यक्ति कितना रुपए खर्च कर रहा है अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए, दैट इज कंजम्पशन। ठीक है, तो हम लोग स्टैटिस्टिकल डेटा का यूज कर सकते हैं ताकि हम लोग ये जान सके कि people in a different state of society spend their income. मतलब जो भी, जैसे मान लो अलग-अलग स्टेट के लोग हैं, तो अलग-अलग स्टेट के लोग, कौन से स्टेट के लोग कहाँ पर कंजम्पशन जो कर रहे हैं, किस सेगमेंट में ज्यादा खर्चा कर रहे हैं। जैसे मेट्रो सिटी के लोग ज्यादातर जो खर्चा करते हैं, कंजम्पशन करते हैं, वो लग्जरी में करते हैं। लग्जरी मेट्रो सिटी के लोग जनरली मतलब, और या, या फिर जो तुम्हारे, आ, अर्बन एरिया होते हैं, अर्बन एरिया, वहां के लोग लग्जरी में बहुत पैसा खर्चा करते हैं। कार, कार का यूज करते हैं टू व्हीलर की जगह, ठीक है, और क्या बोलते हैं, अच्छी महंगी महंगी फोन्स लेते हैं, मोबाइल फोन्स लेते हैं, एसी लगे रहता है ऑलमोस्ट सबके घर में, ठीक है, मस्त फर्निश्ड हाउसेज होते हैं वहां पर, तो वहां पर लोग लग्जरी पे बहुत ध्यान देते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मैं रूरल एरिया में आ जाऊँ वापस से, तो वहां पर लोगों को एक बेसिक नेसेसिटी, मतलब तीन टाइम का खाना भी फुलफिल करने के लिए अपने कंजम्पशन को लाइक कम पड़ जाता है उनके पास अपना कंजम्पशन, जो इनकम होती है उनकी। तो पॉइंट वही है कि स्टैटिस्टिकल डेटा से हम ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा स्टेट ऑफ सोसाइटी जो है अपनी इनकम को कैसे स्पेंड कर रहा है, कैसे कंज्यूम कर रहा है। दूसरा है प्रोडक्शन। तो देखो, the statistics of production describe the total productivity in the country. This enable us to compare our, ourselves with the other countries of the world. मैं तुम लोगों को बताया ना, तुम अपने कॉम्पिटिटर के साथ अपने आप को कंपेयर कर सकते हो। प्रोडक्शन की बात करें इकोनॉमिक्स के अंदर, तो प्रोडक्शन को अगर मैं स्टैटिस्टिकल डेटा के फॉर्मेट में जमा लूं, ठीक है, स्टैटिस्टिकल डेटा के फॉर्मेट में उसको हम लोग प्लेस कर दें, तो इससे क्या होगा, एक कंपैरिजन अनेबल हो जाएगी कि इंडिया में डेडिकेटेडली हमारी कंट्री में कितना प्रोडक्शन कैपेसिटी है, किस चीज का कितना प्रोडक्शन हो रहा है। जैसे तुम लोग देखे होंगे कई सारे यूट्यूब वीडियोस में भी, और बहुत सारे यूट्यूबर्स डेटा यूज करते हैं जो फैक्ट्स बताते हैं कि इंडिया का जीडीपी देखे हो तुम, ऊपर रहता है, कभी इस साल नीचे रहा, फिर कभी ऊपर रहा, फिर ऐसे कभी कम रहा, कभी ज्यादा रहा, कभी नेगेटिव भी हो जाता है, ठीक है। पर वो डेटा आया कहाँ से? स्टैटिस्टिक्स तो लेके आया ना। I just wanted to ask you, वो डेटा कहाँ से आया? वो डेटा स्टैटिस्टिक्स से आया। तो स्टैटिस्टिक्स इस चीज को अनेबल करता है, ठीक है, कि स्टैटिस्टिक्स आपको बताएगा कि कहां पर, ठीक है, आप, आप कम कर रहे हो और सामने वाली कंट्री आपसे बेटर परफॉर्म कर रही है। कंपैरिजन कर पाओगे बाकी कंट्रीज के साथ अपने आप को। जैसे कि यहां पर देखो, ये देखो जीडीपी ऑफ डिफरेंट कंट्रीज, यहां पर अगर मैं आऊं, देखो इस वेबसाइट का नाम क्या है पता है? इस, इस वेबसाइट का नाम है स्टैटिस्टिक्स टाइम्स डॉट कॉम। अब यहां पर तुम देखोगे तो ये देखो, यहां पर आपको कंट्री वाइज ये देखो आपको कंट्री वाइज यहाँ पर ये देखो नॉर्मल नॉमिनल जीडीपी दिया हुआ है, ग्रोथ परसेंटेज दिया हुआ है, यहाँ पर नॉमिनल और यहाँ पर कॉन्टिनेंट वाइज दिया हुआ है। ये देखो पूरा आपको जीडीपी का डेटा ये किस फॉर्मेट में लिखा हुआ है बताओ बच्चों, ये किस फॉर्मेट में यहाँ पर तुम लोगों को चीजें दिख रही है। ये देखो United States, China, Japan, Germany, United के, देखो इंडिया, ठीक है, यहाँ पर पूरा ये देखो पूरा डेटा लाइन से दिखा हुआ है, देखो रैंक भी दिया हुआ है, first rank, second rank, third, पूरा आपको डेटा यहाँ पर एनेबल हो गया। 2020 का डेटा ये, यहाँ पर क्लिक करोगे ये देखो आपको रिवर्स ऑर्डर में आ जाएगा। यहाँ पर ये 2020 का डेटा है, पुराना डेटा पर जो भी है तुमको यहाँ पर दिख रहा है। ये देखो यहाँ पर आपको पूरा बता रहा है, ये डायग्रामेटिक फॉर्म में बता रहा है। देखो डायग्रामेटिक फॉर्म में ये देखो ऊपर रैंक्स लिखी हुई है, रैंक 1 से लेकर 10 तक डार्क ग्रीन रीजन है, रैंक 11 से लेकर 20 तक लाइट ग्रीन रीजन है, ठीक है। तो ये आपको पूरा दिख रहा होगा, ये पूरा क्या है बच्चों, यही तो स्टैटिस्टिक्स है। ये देखो पूरा दिख रहा है आपको, कंप्लीट डेटा आपके सामने है। ये देखो और नीचे यहाँ पर अच्छे से बता के रखा है, जीडीपी पीपीपी रैंकिंग बता के रखा है अलग से। तो ये पूरा इस वेबसाइट का नाम भी क्या है पता है, स्टैटिस्टिक्स टाइम्स डॉट कॉम। तो ओवरऑल मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्टैटिस्टिक्स से, स्टैटिस्टिक्स से क्या होता है आपका, स्टैटिस्टिक्स से यू कैन अनेबल कंपैरिजन। तो कितना प्रोडक्शन इंडिया में हुआ हम निकाल सकते हैं स्टैटिस्टिक्स का यूज करके, ताकि हम लोग बाकी कंट्री से अपने आप को कंपेयर कर सकें, ठीक है बच्चों। Yes, exchange, in the field of exchange and economic study market laws of prices are determined by the forces of demand and supply, cost of production, monopoly competition, banking, etc. Uh, a systematic study of all these can be made only with the help of statistics. क्या बोल रहा है, एक्सचेंज के केस में आ जाओ। An economic study, market laws of prices are determined by forces of demand and supply. Demand and supply तुम लोगों को पता है ना, जहां टकराते हैं, जहां डिमांड और सप्लाई टकराते हैं वहां पर प्राइस फिक्स हो जाता है। चाहे मेरे को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालना है, चाहे मेरे को मोनोपोली कॉम्पिटिशन के बारे में जाना है, या व्हाटसोएवर इट इज, ठीक है, कुछ भी हो। बात यहाँ पर यह है कि जब मैं एक्सचेंज की बात करता हूँ, यहाँ पर भी स्टैटिस्टिक्स का यूज है, है ना। डिफरेंट एल्गोरिदम्स होते हैं एक्सचेंज रेट डिटरमाइन। भाई हर सेकंड डिमांड सप्लाई चेंज हो रही है, हर सेकंड, हर तरीके से। शेयर मार्केट देखियो, दिन भर ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, एनी टाइम। गोल्ड के प्राइसेस देखियो, गोल्ड का प्राइस आप देखोगे जब भी, ये देखो, ये देखो गोल्ड प्राइसेस इन इंडिया, अगर तुम देखोगे टाइम वाइज, एक सेकेंड, हम्म, इसमें चेंज होते नहीं दिखा रहा है।
फ्लक्चुएटिंग प्राइसेस कहीं नहीं दिखा रहा है, पर अगर तुम लोग जानते हो, अगर तुम लोग को पता है गोल्ड के प्राइस कांस्टेंट चेंज होते रहते हैं, हर सेकंड चेंज होते रहते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कंटिन्यूअस चेंज होते रहते हैं। ये देखो यहाँ देखो 24, 23, 22, ये देखो यहाँ पर देखो, अगर तुम यहाँ पर 5 तारीख को, 5 जुलाई को गोल्ड परचेस करते 48,930 में, और अगर तुम इसको 15 जुलाई को बेच देते तो तुमको 49,900 मिलता। तो दिस इज स्पेकुलेशन, ठीक है, दिस इज व्हाट स्पेकुलेशन। तो पॉइंट में ये बोलना चाहता हूं कि ये पता कैसे चला, ये पता कैसे चला कि कहां से आएगा स्टैटिस्टिक्स, कहां से पता चला statistics, with the help of economics, rate determination करता है, ठीक है। Econometrics, with the help of econometrics economy has become exact science. Econometrics is the combination of economics, mathematics and statistics. तो इकोनोमेट्रिक्स एक टर्मिनोलॉजी होती है जहां पर हम लोग इकोनॉमिक्स, मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स तीनों को एक साथ यूज करते हैं। कहां पर यूज करते हैं जरा बताना। किसी भी चीज की एनालाइज करनी है आपको, इकोनॉमिक सर्वे करोगे, इकोनॉमिक्स यूज हो गया, उसको स्टैटिस्टिकली रिप्रेजेंट करोगे, स्टैटिस्टिक्स हो गया, टेबुलर फॉर्म में या फिर डायग्रामेटिक फॉर्म में। फिर उसमें मैथ्स लगा के, अ, मीन निकालोगे, मीडियन निकालोगे, मोड निकालोगे, मैथमेटिकल टूल्स को यूज करके मीन, मीडियन, मोड ये सब निकालोगे, इकोनोमेट्रिक्स। जहां पर आप तीनों का साइड बाय साइड यूज कर रहे हो, इकोनोमेट्रिक्स, इस पे बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। Next, public finance. Public finance studies the revenue and expenditure activities of a country, revenue and expenditure activity of a country's budget, a statistical document, fiscal policy, deficit financing, etc. are the concept of economics which are based on statistics. क्या बोल रहा है? पब्लिक फाइनेंस मतलब क्या होता है? रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर जो भी होता है। रेवेन्यू मतलब पता है ना आपको, इनकम आना, रेवेन्यू आना, और एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा होना। तो एक कंट्री का कितना रेवेन्यू हो रहा है, कितना एक्सपेंडिचर हो रहा है। बजट जानते हो ना, बजट के अंदर बहुत सारे, अ, अप्स एंड डाउन होते हैं, कई बार बजट डेफिसिट में होता है, ठीक है। कंटिन्यूअस तुम लोग देखोगे स्टेट वाइज और कंट्री वाइज भी बजट बनाया जाता है, और बजट कई बार डेफिसिट में भी होता है। तो वो डेफिसिट में है तो क्यों है डेफिसिट, ऐसी क्या पॉलिसीज इंट्रोड्यूस करे जिससे वो डेफिसिट हट जाए, ठीक है। और अगर वो सरप्लस चल रहा है तो क्यों सरप्लस में चल रहा है, और ऐसी कौन सी पॉलिसीज है जिसको सरप्लस में चलने में हेल्प की है ताकि आगे हम उन्हीं पॉलिसीज को कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। फिस्कल पॉलिसीज को फ्रेम करना, डेफिसिट फाइनेंसिंग मतलब नोट छापना, डेफिसिट फाइनेंसिंग मतलब क्या होता है, नोट छापना। तो ये सब चीजों का डिसीजन मेकिंग इकोनॉमिक्स की हेल्प करता है स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। Input output analysis, the input output analysis based on statistical data which explain the relationship between the input and output. Sampling, time series, index number, probability, correlation, regression are some other concept which are used in economic analysis. तो बोल रहा है कि कितना इनपुट डालोगे तो कितना आउटपुट निकलेगा।
तो तुम लोग को पता है एक्चुअल में रिग्रेशन एनालिसिस तुम लोग को ये बता सकता है, मैं तुम लोग को बोल रहा हूँ कि मैं 500 किलो रॉ मटेरियल डालता हूँ तो 200 किलो आउटपुट बन के बाहर निकलता है। तो मुझे एक बात बताओ, अगर मेरे को 600 किलो आउटपुट बाहर चाहिए तो मैं कितना रॉ मटेरियल डालूं? ये चीज का जो आंसर है ना वो तुम लोग को रिग्रेशन एनालिसिस देता है। रिग्रेशन से तुम पता लगा सकते हो। मैं तुमको बोल रहा हूँ कि मैं 1 लाख की एडवर्टीजमेंट करता हूँ तो मेरी 50 लाख की सेल्स होती है। तो अगर मेरे को 130 लाख की सेल्स करनी है, 130 लाख की सेल्स करनी है तो मेरे को कितने लाख की, कितने लाख की एडवर्टीजमेंट करनी पड़ेगी? रिग्रेशन एनालिसिस बताता है। मतलब इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप या आउटपुट इनपुट भी बोल सकते हो। तुम इनपुट डालो कितना आउटपुट निकलेगा ये भी बता देगा, और तुम आउटपुट इतना चाहिए मेरे को कितना इनपुट डालूं। तुम स्टैटिस्टिक्स से पूछो कि भाई सुनना, हाँ बता भाई कितना इनपुट डालूं तो इतना आउटपुट निकलेगा, वो तुमको बता देगा। और तुम उससे पूछो कि भाई ये बता इतना आउटपुट चाहिए है या इन, इतना इनपुट डाल रहा हूं तो बताना कितना आउटपुट निकलने वाला है बाहर, वो भी बता देगा तुमको। मतलब इधर से इधर भी बता देगा, इधर से इधर भी बता देगा, ठीक है। तो ये हो गई बात। दूसरा है स्टैटिस्टिक्स एंड कॉमर्स का रिश्ता। पहले हमने पढ़ा स्टैटिस्टिक्स एंड इकोनॉमिक्स का रिश्ता कहां पर यूज होता है, अब कॉमर्स के बारे में बात करेंगे। तो कॉमर्स में organisation of business, production activity, scientific management and business forecasting और परचेजेस। तो देखो बोल रहा है businessman make extensive use of statistical data to arrive at the conclusion which guides him in establishing a new firm और बिजनेस हाउस। तो सबसे पहले बात कि भाई स्टैटिस्टिकल डेटा का वो यूज करता है सिर्फ यही पता लगाने के लिए कि अगर मेरे को कोई नया बिजनेस यूनिट डालना है या मेरे को कोई नया वेंचर डालना है या मेरे को नया बिजनेस स्टार्टअप करना है तो इसकी फ्यूचर फोरकास्टिंग क्या है, फ्यूचर डिमांड क्या है, फ्यूचर में कोई ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है कि ऐसी है, फ्यूचर में प्रॉफिट देके जाएगा कि लॉस में चला जाएगा मेरा इन्वेस्टमेंट। तो पहला चीज यही है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ बिजनेस, मतलब बिजनेस का, बिजनेस के जो स्टैटिस्टिकल डेटा का यूज करके कि इस बिजनेस को मेरे को डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए, ये चीज डिसाइड करता है पहला। दूसरा, the production department of organisation prepare the forecast regarding the production of the commodity with the help of statistical tool. तो भाई स्टैटिस्टिकल टूल्स का यूज करके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट जो होता है वो डिसाइड करता है कि मेरे को कितना प्रोडक्शन करना है आने वाले समय में। जैसे मान लो इतनी प्रोडक्शन की डिमांड पिछले कंटिन्यूस चलते आ रही थी, तो अगर इसी रेट, इसी रेट से प्रोडक्शन बढ़ेगा तो आगे कितना प्रोडक्शन करना है, प्रोडक्शन में रॉ मटेरियल कितना लगेगा, ठीक है, प्रोडक्शन करते टाइम कितनी प्रोडक्शन कमोडिटी में डाल सकता हूँ, बना सकता हूँ अगर मेरे को इतना रॉ मटेरियल सप्लाई हुआ तो। जैसे मैं उसको ला के दे दिया भाई 100 क्विंटल रॉ मटेरियल है, कितना प्रोडक्शन कर पाओगे, तुरंत बता देगा एक सेकंड में। क्यों क्यों बता देगा, उसके पास स्टैटिस्टिक्स है। तुरंत कंप्यूटर में डेटा डालेगा भाई 100 क्विंटल रॉ मटेरियल कितना आउटपुट बाहर निकलेगा, तुरंत फटाक से बाहर निकल के आएगा, भाई इतना आउटपुट बन के रेडी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पास स्टैटिस्टिक्स।
ठीक है, फिर scientific better and efficient control of a business can be achieved by scientific management with the help of statistical data. The success of businessman lies on the accuracy of forecast made. क्या बोल रहा है? साइंटिफिक मैनेजमेंट और बिजनेस फोरकास्टिंग, आगे चल के बिजनेस में और क्या एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है विद द चेंजिंग डिमांड। तुम लोगों को पता है आज के टाइम में डिमांड से ज्यादा वॉलेटाइल कुछ है ही नहीं। कब किस चीज की डिमांड आ जाए, कब किस की डिमांड, भाई ट्रेंड वाला जमाना है भाई, एक वीडियो वायरल हो जाए थारा भाई जोगिंदर, समझे, एक वीडियो वायरल हो जाए, ऐसे डिमांड चेंज हो जाती है, कुछ भी हो सकता है। इतना वॉलेटाइल है मार्केट, कोई भी चीज बूम पकड़ सकती है, कोई भी चीज अच्छी खासी सेटअप चीज खत्म हो सकती है, ये चीज है। तो scientific management, business forecasting, statistical tool का एक्सटेंसिव यूज करते हैं अपने बिजनेस के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को जानने में, प्रॉफिटेबिलिटी क्राइटेरिया को जज करने के लिए, बिजनेस के डाइवर्सिफिकेशंस को चेक करने के लिए कि और कहां कहां पैर डाल सकते हैं और कहां कहां पैर डाल सकते हैं, ये सब चीजों के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद purchase, The per, the price statistics of different market help businessmen in arriving at the correct decision. Raw materials purchased from those market only where the price are low. क्या बोल रहा है? फाइनली जो मेरे को परचेज मेड करना है रॉ मटेरियल का, रॉ मटेरियल परचेज करना है तो अलग-अलग मार्केट सेगमेंट में रॉ मटेरियल के क्या रेट चल रहे हैं उनको कंपेयर करना है। तो कंपैरिजन, अब देखो यहाँ पर तुम लोग ये सोच रहे होगे कंपेयर क्या करना है, इसको कॉल किए, हाँ भाई कितना है 24, अच्छा हाँ भाई कितना है 23, ओके हाँ भाई कितना है 26, ओके भैया कितना चल रहा है 22, हाँ 22 वाले को ले लेते हैं। गलत जवाब। कॉस्ट अकाउंटिंग में तुम लोग इंटरमीडिएट लेवल पे पढ़ोगे कि ऐसे डिसाइड नहीं किया जाता कि कहाँ से परचेस करना है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मान लो ये जो रेट 22 बोल रहा है ऑस्ट्रेलिया से सप्लाई करेगा, तो इन ट्रांजिट तुम लोग को कितना खर्चा होगा। अब मान लो ये जो 24 बोल रहा है बाजू वाले शहर से बोल रहा है, बाजू वाले शहर से 24 में आ रहा है, 24 पर केजी, और जो 22 वाला ऑस्ट्रेलिया से है, कितने सारे फैक्टर कंसिडर करने पड़ेंगे, बहुत सारे, ठीक है। तो एक चीज नहीं होता, in transit cost, storage cost, बहुत सारी चीजों को कंसिडर करना पड़ता है। पॉइंट ये है, इन सब चीजों को कंपेयर, कंपेयर करने के लिए एक चीज जो हमारे साथ है हमेशा, और वो है स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। अब आते हैं स्टैटिस्टिक्स एंड बिजनेस। तो बोल रहे statistics is an indispensable tool in all aspect of business. When a man enters business, he enters the profession of forecasting, because success is success in business is always the result of pre-, precision in forecasting, and failure in business is very often due to wrong expectation, which arise in turn due to fa-, faulty reasoning and inaccurate analysis of various causes affecting a particular phenomenon. Bo-, Boddington's observed the successful business is one whose estimate most closely approaches the accuracy. क्या बोल रहा है? मेरे को एक बात बताओ, ये पूरा पैराग्राफ तुम पढ़ लो, क्या कोई ऐसा पॉइंट जो तुमको नहीं समझ में आया कि स्टैटिस्टिक्स बिजनेस में कैसे यूज होता है? बोल रहा है अगर आप सही फोरकास्टिंग करोगे स्टैटिस्टिक्स का यूज करके तो आपका बिजनेस ग्रो करेगा, अगर आप गलत एस्टिमेशन करोगे, गलत फोरकास्टिंग करोगे, आपका बिजनेस डूब जाएगा।
फिर उसके बाद बॉडिंगटन ने क्या बोला था कि एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन वो होता है जिसका जो एस्टिमेट होता है वो वेरी नियर टू एक्यूरेसी होता है, मतलब परफेक्ट के एकदम पास होता है। जैसे मान लो ये परफेक्ट डिसीजन था तुम्हारा, ये परफेक्ट डिसीजन था तुम्हारा ये सेंटर में, तो इसके आसपास ही तुम्हारा क्या हुआ, ये देखो एकदम पास में, आसपास ही तुम्हारा क्या हुआ, टारगेट लगा, ये इसके आसपास ही तुम्हारा कहीं एस्टिमेशन लगा। क्लियर हो गई क्या बात? चलो रीड मान लो एक बार। Statistics की हेल्प से बेटा फोरकास्टिंग ऐसे होती है कि देखो अभी, अभी तुम लोग करके दिखाओगे मेरे को फोरकास्टिंग, मैं नहीं करूंगा। बताओ कितनी सेल्स होगी, बताओ फटाफट से बताओ कितनी सेल्स होगी यहां पर। नेक्स्ट कितने की सेल्स होगी? 700 की सेल्स होगी। कैसे पता चला, कैसे पता चला 700 की सेल्स होगी? How you came to know about this कि 700 की सेल्स होगी? हर साल 100 से इंक्रीज हो रहा है। अच्छा, 100, 100, 100, 100, 100, भैया एपी सीरीज है, है ना, ये भी बोल सकते हो भैया एपी सीरीज है। हाँ चलो जोक्स, जोक्स अपार्ट, पॉइंट ये है कि हर साल सेल 100 से बढ़ रही है क्या? बिल्कुल बढ़ रही है। तो भाई मैं ऑटोमेटिक एस्टिमेट कर सकता हूं कि इस साल सेल 700 की होगी, बात खत्म। तो मेरे को एक बात बताओ, ये मैंने क्या किया इस साल के लिए, क्या मैंने फोरकास्टिंग की?
फटाफट से बताओ, क्या मैंने इस साल के लिए फोरकास्टिंग की कि हाँ भाई हर साल के ट्रेंड को देख के एक बात समझ में आ रही है कि इस साल सेल 700 की हो सकती है। तो ये तो मैंने एकदम बेसिक बच्चों वाला लेमैन एग्जाम्पल दिया है, इससे हाई लेवल पे जाता है रिग्रेशन इक्वेशन। रिग्रेशन इक्वेशन तुमको क्या बताता है पता है? एक चैप्टर है वो अभी हम लोग को पढ़ना है कि मैंने 1 लाख की सेल्स की है, 1 लाख की एडवर्टीजमेंट की है, तो जो मेरा सेल्स हुआ है वो 50 लाख का हुआ है। तो मेरे को अगर 130 लाख की सेल्स करनी है तो मैं एडवर्टीजमेंट कितने का करूँ ये बताओ। तो तुम ये बताते हो, तो ये भी फोरकास्टिंग है कि you are going to estimate what is going to be the cost of advertisement. तो ऐसे करके बहुत सारे टूल्स होते हैं, बहुत सारे मेथोडोलॉजी होते हैं जिससे मैं क्या कर सकता हूँ, फोरकास्टिंग कर सकता हूँ। ठीक है बच्चों, यस भैया, ओके बच्चा पार्टी, समझ में आ गई बात? यस भैया, फोरकास्टिंग अब हमको क्लियर है, we are clear with this forecasting. Okay चलो, तो अब हम लोग बात करते हैं लिमिटेशन क्या है। भाई हर चीज की कुछ ना कुछ लिमिटेशन होती है, स्टैटिस्टिक्स भी अपने साथ कुछ लिमिटेशंस लेके आ रहा है। ठीक है, तो स्टैटिस्टिक्स की लिमिटेशन आ रहा है कि statistics does not deal with individual item. अकेले आइटम को स्टैटिस्टिक्स क्या करोगे? मैं अभी बोला ना मेरे पास 5 बच्चे हैं, मेरे को पाँचों बच्चों की परफॉर्मेंस जज करनी है, मैं नहीं यूज कर रहा स्टैटिस्टिक्स। क्यों नहीं यूज कर रहा? मैं वर्बली कर सकता हूँ, क्योंकि ये काम इतना केपेबल ऑफ है हम कि हम वर्बली 5 बच्चों का भाई परफॉर्मेंस जज कर सकते हैं। तो स्टैटिस्टिक्स, वैसे तो ये 5 बच्चों की बात नहीं कर रहा है, पर बात ये कर रहा है कि स्टैटिस्टिक्स इंडिविजुअल आइटम से डील नहीं करता। पॉइंट है, इंडिविजुअल आइटम से डील नहीं करता, इसको कंपैरिजन करने के लिए ज्यादा लोग चाहिए तभी ये कंपैरिजन कर पाएगा। Statistics deal with quantitative data. भाई स्टैटिस्टिक्स सिर्फ क्वांटिटी पे बात करता है, व्हाट अबाउट क्वालिटी? ये तो अकाउंट्स का ड्रॉबैक हो गया, अकाउंट्स का ड्रॉबैक सेम स्टैटिस्टिक्स में भी आ गया कि स्टैटिस्टिक्स सिर्फ क्वांटिटेटिव पे बात करता है, क्वालिटी पे बात नहीं करता। ठीक है, statistical law are true only on averages. बोल रहा है ऑन एवरेज बेसिस पे ही स्टैटिस्टिक्स लॉ क्या करते हैं, ट्रू होल्ड करते हैं। ठीक है, मतलब सिंपल शब्दों में एस्टिमेटेड फॉर्मेट में, एस्टिमेटेड फॉर्मेट है, statistics is not going to provide you true and fair picture as it is, exact नहीं देगा। ठीक है, statistics does not reveal the entire story. Statistics आपको पूरी स्टोरी नहीं बताएगा। जैसे एग्जांपल देखो, हम्म, इसका एवरेज निकालो, ये सबको प्लस करो, ये सब अभी मैं इसके ऊपर बात ही नहीं कर रहा हूँ, मीन निकालने बोल रहा हूँ मैं तुमको, पर मैं तुमको मीन निकालना नहीं सिखा रहा हूँ, मैं तुमको बता रहा हूँ एक स्टैटिस्टिकल टूल यूज करके। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह आइटम है, सबको प्लस करके फोर्टीन से डिवाइड करो। Hundred plus ten plus fifty plus sixty plus fifty five plus forty five plus forty plus forty two plus fifty two plus fifty three plus fifty seven plus fifty six plus forty eight plus forty nine divided by fourteen, तो ये आ रहा है fifty one point two one, fifty one point two one. ये क्या है पता है? ये एवरेज है। क्या है ये? एवरेज है। अब मेरे को एक बात बताओ, इसको देख के क्या तुम कभी सपने में भी इमेजिन कर सकते हो कि एक डेटा हंड्रेड पे भी है और एक डेटा टेन पे भी है? तुम लोग बताओ, क्या तुम कभी सपने में फिफ्टी वन को देख के तुम इमेजिन भी कर सकते हो कि एक डेटा हंड्रेड में है और एक डेटा टेन में है? क्या इमेजिन कर सकते हो? फटाफट से बताओ। नहीं कर सकते। Of course we can not. क्यों? क्योंकि statistics does not reveal the entire story, पूरी स्टोरी तो बताता नहीं है। तो ये गलतियां हैं स्टैटिस्टिक्स के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद statistics is liable to be misuse. Statistics क्या है भाई? मिसयूज किया जा सकता है, स्टैटिस्टिक्स का मिसयूज किया जा सकता है ऑफ कोर्स, ठीक है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। फिर उसके बाद statistics data should be uniform and homogeneous. क्या बोल रहे हैं? स्टैटिस्टिक्स डेटा की ये भी एक ड्रॉबैक है कि यूनिफॉर्म और होमोजीनियस डेटा का यूज हो सकता है, हेट्रोजीनियस डेटा और डिफरेंट डेटा का यूज नहीं हो सकता एक साथ। आपको डेटा यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म फॉर्मेट में चाहिए, होमोजीनियस फॉर्मेट में चाहिए, तभी डेटा यूज होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो this is again becomes an limitation of statistics. Clear everyone, what are the limitations of statistics? बोलो बच्चों, क्लियर हो गई बात आपको limitation of statistics? Yes, easy है। हाँ, तुम लोगों को थोड़ा मैं बता रहा हूँ, याद करने मत बैठना इसको, बस तीन चार बार अच्छे से गो थ्रू कर लेना, that is more than sufficient, ठीक है। तीन चार बार गो थ्रू करोगे दिमाग में अपने आप बैठ जाएगा। रटने मत बैठ जाना, बैठ के पता चला कागज देके स्टैटिस्टिक्स इधर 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 स्टैटिस्टिक्स, वो स्टैटिस्टिक्स डज नॉट कंसिडर क्या बोलते हैं क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव डेटा, रटने नहीं बैठ जाना ना, ठीक है। बस अंडरस्टैंडिंग इज इंपॉर्टेंट, ओके, ठीक है। फिर उसके बाद types of statistical data, statistical data के क्या टाइप होते हैं? तो पहला होता है प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी डेटा। देखो यहां देख के तुमको समझ में आ जाएगा, यहां देख के तुमको समझ में आ जाएगा। Primary data, statistical method, survey, poll, interview, Delphi technique, focus group. Secondary data, financial report, sales report, government report, mission, vision statement, internet. Primary data वो डेटा होता है जो आप सर्वे करके खुद जाके अपनी मेहनत धूप में घूम घूम के कागज में टिक मरमा मरमा के क्वेश्चनायर भरवा भरवा के खुद डेटा कलेक्ट करके आ रहे हो, खुद पूरा काम।
आत्मनिर्भर। तुम खुद जा रहे हो, पूरा डेटा खुद ही कलेक्ट करके आ रहे हो, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? प्राइमरी डेटा। और अगर तुम कोई ऑलरेडी कोई और बंदा डेटा कलेक्ट करके रखा है, तुम उसको यूज कर रहे हो, ठीक है। अगर कोई बंदा ऑलरेडी डेटा कलेक्ट करके रखा है और तुम उस डेटा को यूज कर ले रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो रिलायंस की फाइनेंशियल रिपोर्ट्स, रिलायंस इंडस्ट्री की जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज ने बनवाई है, उसको तुम यूज कर रहे हो अपने सर्वे के लिए, उसको तुम यूज कर रहे हो, या कोई गवर्नमेंट की रिपोर्ट यूज कर रहे हो, या इंटरनेट से कोई भी डेटा ले, ले रहे हो, कुछ भी डेटा, मतलब ऐसा डेटा जो आपने खुद जाके मेहनत करके नहीं लिया है, खुद कलेक्ट, खुद जाके मेहनत करके कलेक्ट नहीं किया है, अपार्ट फ्रॉम डेट कि आपने किसी, किसी सोर्स से उठा लिया है, कोई सोर्स है, किसी वेबसाइट है, कोई इंटरनेट का सोर्स है, वहाँ से आपने उठा लिया है, तो वो होता है सेकेंडरी डेटा। क्लियर हो गई बात? प्राइमरी डेटा खुद जाके कलेक्ट करेंगे, सेकेंडरी डेटा कोई और कलेक्ट करके रखा था, बस मैं यूज कर रहा हूँ, दैट्स इट। ये देखो यहाँ definition, primary data, it's the data collected by a particular person और organisation for his own use from the primary source, from the primary source. और secondary data, it is the data collected by some other person और organisation for their own use, but the investigator also get it for his use. ठीक है, तो वो खुद, वो पर्सन खुद कलेक्ट करता है, कोई और पर्सन कलेक्ट करता है, पर हम उसको यूज कर लेते हैं। क्लियर हो गई बात? Types of data, primary data and secondary data. Primary data हम खुद कलेक्ट करेंगे, सेकेंडरी डेटा कोई और कलेक्ट करके रखा है, हम उसको यूज कर लेंगे। ओके बच्चों, तो मेथड्स क्या है of collection of primary data? Primary data collect करने के क्या क्या, वैसे यहाँ पर भी ये मेथड ही दिए हुए थे ना, यहाँ पर भी ये मेथड ही दिए हुए थे, पर यहाँ पर देखो तुम्हारे सिलेबस के अंदर कौन सा कौन सा मेथड है। पहला है डायरेक्ट पर्सनल ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन नहीं यार, इन्वेस्टिगेशन है ये, इसलिए बोल रहा हूँ ये नोट्स तुम लोगों को एडिट होके सुंदर कलर वाला डाल के फोटो वोटो डाल के मिलेंगे, ठीक है। अभी ऐसी रॉ नोट्स है ये, raw notes just go through करने के लिए। इसका जब तुम लोग, जब तक तुम लोग तक पहुँचेंगे फिल्टर होके पहुँचेंगे। In this method the investigator collect the data personally and therefore it gives reliable and correct information. क्या बोल रहा है, इस मेथड के अंदर आप डायरेक्टली पर्सनली जाके इन्वेस्टिगेशन करके आते हो। The investigator collect the data personally and therefore it gives reliable correct. मेरे को एक बात बताओ, तुम लोग खुद जाके डेटा कलेक्ट करके आए हो, इससे ज्यादा कोई रिलायबिलिटी वाली बात हो सकती है? तुम खुद गए, तुम इंटरव्यू लिए, इन्वेस्टिगेशन किए और डेटा कलेक्ट करके आ गए, इससे ज्यादा कोई रिलायबल बात हो सकती है? नहीं। अब तुम लोग को ऐसे लग रहा होगा ये, ये सब क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, एग्जाम, एग्जाम में पास होने के लिए। बेटा ऑडिट करने जाओगे, जब तुम लोग ऑडिट करने जाओगे, इंटर में पढ़ोगे ऑडिट, ऑडिट करने जब तुम लोग जाओगे ना, कोई भी ऑडिट हो, दुनिया भर के audit, stat audit, tax audit, cost audit, secretarial audit, बहुत सारी ऑडिट होती है, सब अलग अलग ब्रांचेज है, अलग अलग प्रोफेशंस को C A, C S, C M A को डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। पॉइंट ये है कि जब भी ऑडिट करने जाओगे बेटा तरीके से इन्वेस्टिगेशन करना पड़ता है, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछो, ठीक है, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछो ऐसे, अच्छा और सैलरी वैलरी मिल रही कि नहीं टाइम पे, एम्प्लॉय को पकड़ लो ना, उसको चाय पे चर्चा के लिए ले जाओ, किसी एम्प्लॉय को पकड़ लो और बोलो और भाई सब बढ़िया, मस्त चल रहा है ऑर्गेनाइजेशन में काम वाम, सेटिस्फाइड हो, है ना। फिर अगर अगर एम्प्लॉय फ्रस्ट्रेटेड है तो पूरा फ्रस्ट्रेशन निकालना चालू कर दे, अरे काहे का सेटिस्फाइड, सैलरी टाइम पे नहीं मिलती, ये करते रहते हैं, बॉस हक जताते रहते हैं, दिन भर डांटते रहते हैं, काम करने के बाद भी कोई इंसेंटिव नहीं, ये सब फ्रस्ट्रेशन निकालना चालू कर देगा। इस फ्रस्ट्रेशन का तुम फायदा उठाओगे। ऑडिटर काम आदमी है, ऑडिटर शांत आदमी है। हम लोग यो बेटा हम लोग योगी योगी से कम नहीं है, ऑडिटर्स योगी से कम नहीं, कोई कंपैरिजन नहीं है, सेम टू सेम एकदम शांत रहते हैं हम लोग। हम्म। मन में तुम लोग सोच रहे हो इसकी फ्रस्ट्रेशन का फायदा उठाया जाए, ऐसे मन में सोच रहे हो, पर सामने ऐसे दिखा रहे हो। हम्म, सही बात है, सही बात, बहुत बहुत गलत बात है। मतलब हम लोग को तो टाइम पे सैलरी मिलती है, आपको टाइम पे नहीं मिल, बहुत गलत बात है, नहीं नहीं करना चाहिए ना ऐसे, वही तो। और फिर उसके जख्मों पे आप मलहम लगा रहे हो, उसको अच्छा लग रहा है, है ना, तब वो और और फ्रस्ट्रेशन निकालेगा, देखो ना ऐसे करते हैं, ऐसे कोई करता है, वो मेरी बात भी नहीं सुनते, ऐसा एम्प्लॉयज की बात सुननी चाहिए, एम्प्लॉय ऐसे हम हाँ निकाल निकाल डेटा निकलेगा धीरे से, बाहर आने वाला है डेटा, हम्म सही कर रहे हो। फिर से धीरे से पूछोगे अच्छा तो ये जो मैनेजर है ये आ, सही से काम करता है कि कुछ ऐसे इधर उधर करता है अकाउंट्स को, मतलब कुछ ऐसे सामान आ रहा है तो एक आध किलो इधर एक आध किलो उधर, कुछ इधर उधर है ना, तो बोलेगा अरे एक नंबर का चोर है, पूरा सामान इधर उधर कर देता है, पूरा सामान इधर उधर कर देता है, और पूरा सामान इधर पीछे से घुसाता है, आगे से बिना वेटेज के सामान को अंदर लेता है, वेटिंग नहीं करता, स्टोर्स लेजर में डिफेक्ट है, स्टोर्स लेजर में गलत इंफॉर्मेशन, पूरा भाई फ्रस्ट्रेटेड एम्प्लॉय पूरा भजन कर देगा वहां पर ऑडिटर के सामने, क्योंकि फ्रस्ट्रेटेड एम्प्लॉय है और उसका फायदा ऑडिटर उठा रहा है, ठीक है। तो बात समझ, तो ऑडिटर दिमाग से काम लेता है, शांत आदमी है। कोई भी एक्शन लेने के पहले auditor use to analyse everything, और प्रोफेशनलिज्म आपको उधर दिखानी है। देखो आपके मन के अंदर बच्चा है ये आपको पता है, मेरे को पता है, तो अपने अंदर के बच्चे को अपने को कभी मारना नहीं है, बट प्रोफेशनलिज्म दिखानी है। आपके पास क्लाइंट आया है, क्लाइंट आपको बता रहा है ऐसा है, हम्म ऑर्गेनाइजेशन है, हमें हम लोग की पार्टनरशिप हम उसको कंपनी में कन्वर्ट करना है, मतलब हाँ हाँ हो जाएगा हो जाएगा, अच्छा तो और हम लोग तीन पार्टनर हैं तो हम लोग डायरेक्टर बनेंगे तो और हमने को और डायरेक्टर लगेंगे, मतलब हाँ हो जाएगा, डायरेक्टर का भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वो बोल रहा है, फिर उसके अंदर बोलूंगा अच्छा लेकिन एक बार मेरे को प्रोविजन हो गई, मेरे को सब पता है, I know everything, but थोड़ा टेक्निकल दिखा, भाई बेटा फीस ज्यादा लेनी है, थोड़ा टेक्निकलिटी दिखानी पड़ेगी। मैं एक मिनट एक बार प्रोविजंस को चेक कर लेता हूँ, बुक लाओ, बुक अंदर डोरेमोन चल रहा है, ये बुक है, बुक के अंदर कुछ नहीं लिखा है, खाली बुक। हम्म अच्छा आप लोगों की ये फर्म है ना, हम्म हम्म तो ये है ना, हाँ बढ़िया बढ़िया, ओके डन, हो जाएगा काम, ठीक है। ऐसे मतलब आपको प्रोफेशनलिज्म दिखानी है वर्क प्लेस पे, क्लाइंट बेस में you should look like professional, ठीक है। तो आप लोगों के अंदर ये सब चीजें इनहेरेंट होनी चाहिए कि you are going to be individually, बाकी सारे जोक्स अपार्ट, ठीक है, ये सब मजाक मस्ती साइड में, पर एक्चुअल में जब तुम लोग अपने प्रोफेशनल डिग्री पे हो तो तुम लोग को ये चीज ध्यान में रखनी है कि तुम लोग को क्लाइंट प्लेस में you should look like professional. Even audit में ये लिखा भी हुआ है, ऑडिट में डेडिकेटेड लिखा हुआ है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है कि आपको इंडिपेंडेंट दिखना है, इंडिपेंडेंट दिखना है मतलब आप किसी भी डायरेक्टर के साथ में खड़े होकर ड्रिंक भी नहीं कर सकते। क्यों पता है? क्योंकि अगर आप ऐसा कर रहे हो ना तो जब बाकी शेयर होल्डर से वो लोग देखेंगे, अरे यार ये ऑडिटर और डायरेक्टर के बीच में जुगलबंदी बहुत अच्छी नहीं लग रही है, मतलब कुछ ज्यादा ही अच्छे मित्र नहीं लग रहे हैं इन लोग। और अगर उन लोगों को शक हो गया कि आप लोग मित्र जैसे दिख रहे हो, अपार्ट फ्रॉम डेट अगर आप नहीं भी हो तो भी अगर आप उनको मित्र जैसे दिख रहे हो तो, आ, ऑडिटर की इंडिपेंडेंसी पे शक आ जाएगा। और ये चीज बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, never, it will never ever happen. ये चीज आपको वहाँ ध्यान रखनी है कि आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर आप किसी पार्टी में मिले हो, मान लो एनुअल जनरल मीटिंग में मिले हो, साथ में खड़े होकर प्लेट में खाना खाने लग गए डायरेक्टर के साथ, लोग देखेंगे बोलेंगे डायरेक्टर के साथ क्यों खाना खा रहा है, इसके पार्टनर्स कहाँ हैं, मतलब सीए के साथ और भी तो लोग आए हैं, है ना, अगर ऑडिट करने स्टैट ऑडिट का चल रहा है, सीए के साथ और लोग भी तो आए हैं, इसके पार्टनर्स कहाँ हैं। तो मतलब ऑडिट में बहुत सारी चीजें होती है जो आपको ध्यान रखनी है। आप, आप, अ, वो इंडिपेंडेंट ऑडिटर हो सकते हो, आप इंटरनल ऑडिटर हो सकते हो, ठीक है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के, बहुत सारी चीजें होती है। तो ये सब चीजें हैं। बाकी बात ये उठ रही है कि इंडी-, डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन का काम कहाँ पर आएगा, वहाँ पर आएगा direct personal investigation. Invest-, investigator collect the data personally and therefore reliable और करेक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे। नेक्स्ट यूज क्या है, in case of natural calamity data can be collected more quickly and accurately by applying this method. Indirect oral investigation, ठीक है, तो बोल रहा है in this method a third person is contacted who is expected to know the necessary detail about the person for whom the inquiry is meant. Use if there are some practical problem in the reaching the respondent directly as in case of real accident. देखो जैसे for example indirect oral investigation, मतलब अगर आप किसी थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट करोगे और आपको ऐसा लग रहा है कि वो थर्ड पार्टी को जिसके बारे में मेरे को डेटा कलेक्ट करना है उसके बारे में सब कुछ पता है, और ये तुम लोग बहुत करते हो, आई थिंक तुम लोग समझ गए होगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। करते हो कि नहीं करते हो सच बताओ। तुम थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट करोगे जिसको उसके बारे में सब कुछ पता है, मोबाइल नंबर, इंस्टा आईडी, है ना, <laughs> समझ गए, समझ रहे हो <laughs> है ना। तो ये, ये तुम लोग के केस में सबसे ज्यादा चलता है इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन, है ना। पूरा पूरा पता लगा लेते हो दो मिनट में, दो मिनट में एक कॉल मेरे भाई बताना, नंबर बताना यार, व्हाट्सएप भाई, इंस्टा आईडी है कि नहीं है, चलता है कि नहीं चलता है बताओ। यस भैया एक्सेप्ट कर लो भाई, डिनाई मत करना। स्टेप बैक करने का आज मौका, आज तुमको भगवान ने मौका दिया है, तुम अपने क्राइम्स एक्सेप्ट कर लो <laughs> कि आप ऐसा करते हो, बिल्कुल करते हैं भैया, कोई बात ही नहीं है। तो इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन का मतलब यही होता है कि जैसे मान लो जैसे मान लो देखो कि मतलब कोई ऐसा डिस्टेंस प्लेस है जहां अपन रीच नहीं कर सकते और तुम किसी थर्ड पार्टी को कांटेक्ट करके उस जगह का ज्यादा, जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक बेस्ट एग्जांपल ये, तुम लोग ये चीज सोचो कि न्यूज, न्यूज जो चैनल वाले होते हैं उन लोग हर जगह कैसे पहुंच जाते हैं, how it is possible, और वो भी हर न्यूज चैनल वाले हर जगह पहुंच जाते हैं, ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो ऐसा ऐसे पॉसिबल है कि एक्चुअल में उन लोगों को पहुंचना है ही नहीं कहीं। उन लोग क्या हर शहर में ना छोटे-छोटे न्यूज रिपोर्टर्स होते हैं, हर शहर में, हर शहर की कहानी छोटे-छोटे न्यूज रिपोर्टर। उन लोग क्या करते हैं, लोकल लेवल की कोई बड़ी न्यूज आती है ना उसको कवर कर लेते हैं एकदम फास्ट। जैसे आज अगर मेरे सिटी में, आ, वो आ गया, भूकंप आ गया मान लो, है ना, कोई नेचुरल कैलेमिटी ऐसी आ गई, तो वो न्यूज रिपोर्टर वाले दिल्ली से यहाँ थोड़ी आएंगे, है ना। तो यहाँ जो लोकल लेवल के न्यूज, न्यूज रिपोर्टर वाले ना, उन लोगों के पास क्या सिस्टम रहता है मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ, एकदम तगड़ा सिस्टम रहता है। मैं भी देखा था, मेरी हालत खराब हो गई थी। जैसे मान लो ये, ये, ये मेरा माइक है, ये मेरा न्यूज, न्यूज वाला माइक है। अब यहाँ पर ये जो माइक के ऊपर यहाँ पर न्यूज चैनल का नाम का वो डब्बा लगे रहता है, तुम लोग देखे होगे, जैसे यहाँ पर X Y Z news channel, ठीक है, वो डब्बा लगे रहता है। इन लोग के पास सारे डब्बे होते हैं, इन लोग के पास हर न्यूज चैनल का एक एक डब्बा होता है। ये लोग खुद ही मंगाते हैं न्यूज चैनल पे कांटेक्ट करके कि हमको दे दो, हम आपके रिपोर्टर बनने के लिए रेडी हैं। इन लोग क्या करते हैं, पहले एक बार न्यूज कवर करेंगे, डब्बा निकालेंगे, दूसरा डब्बा लगाएंगे, फिर कवर करेंगे, फिर वो डब्बा निकालेंगे, फिर दूसरा डब्बा लगाएंगे, फिर कवर करेंगे। ऐसे माइक सेम रहता है, डब्बे चेंज करते हैं बार बार, नीचे से डालते हैं फिर निकाल देते हैं, फिर डालते हैं, फिर निकाल देते हैं। ये सिस्टम है और ये एग्जैक्ट सिस्टम है। जब मेरे को पता चला था मेरी हालत खराब हो गई थी सुन के, मैं बोला बाप रे इतना लंबा चेन है इन लोग का, मतलब चेन समझ रहे हो तुम इन लोग का कनेक्शन देखो भाई, इतना सोर्स तो हमारा नहीं होगा, सोचो। तो ये है इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन। वो उन लोग यहाँ डायरेक्ट नहीं पहुंच सकते, तो थर्ड पार्टी को कांटेक्ट करके यहाँ का जायजा ले लिए, थर्ड पार्टी को कांटेक्ट करके यहाँ का जायजा ले लिए। क्लियर हो गई बात? यस, ठीक है। Next, estimate from local source and correspondence. Here the invest-, investigator appoint agent and correspondent to collect the data. अब जैसे मान लो मेरे को, मैं यहाँ बैठा हूँ छत्तीसगढ़ में, मेरे को बॉम्बे में सर्वे कर, कंडक्ट कराना है, पुणे में क-, सर्वे कंडक्ट, मेरे को कोलकाता में, अ, सर्वे कंडक्ट कराना है, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं? तो मैं अपने किसी स्टूडेंट को कांटेक्ट करूंगा जो वहां रहता हो, जिसको वहां की हर लोकेलिटी, हर, अ, क्या बोलते हैं, जगह के बारे में नॉलेज हो, और मैं उसको बोलूंगा भाई मेरे को डेटा कलेक्ट करके दे कि कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं, whether it is C A, C S और सी एम ए, कर पाएगा? तो बोलेगा अरे भैया एक छत्र रात चलता है मेरे शहर में, मेरा दो मिनट में कर दूंगा, एक व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज डालूंगा, पच्चीस हजार बच्चे हैं उसमें, तुरंत पूरा डेटा मिल जाएगा। मतलब सोर्स होगी भाई, मेरे स्टूडेंट्स है तो सोर्स तो होगी, है ना, स्टूडेंट का थप्पा लगा है। तो पॉइंट ये है कि अगर मैं उस लोकल सोर्स और कॉरेस्पॉन्डेंस से फैमिलियर नहीं हूं, ठीक है, तो उस शहर में वहां पर कोई मैं एजेंट को अपॉइंट करूंगा या कोई कॉरेस्पॉन्डेंट को अपॉइंट करूंगा जो मेरे बिहाफ में मेरे को डेटा कलेक्ट करके देगा, क्योंकि मैं उस पर्टिकुलर जगह से फैमिलियर नहीं हूं, ठीक है, और मैं रीच नहीं कर सकता। डेटा थ्रू क्वेश्चनायर, तो data can be collected by preparing a questionnaire and getting it filled by the person concern. तो सिंपल एक क्वेश्चनायर बनाता हूं, और क्वेश्चनायर तो तुम लोग देखे ही होगे, क्या होता है, एक सिंपल ए फोर साइज का पेपर होता है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन लिखे रहते हैं और मल्टीपल आंसर्स होते हैं उसके। जैसे are you using a mobile phone which is ranging from ten thousand to twenty thousand, तो अगर आप टिक करोगे येस तो मतलब आप टेन से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में मोबाइल यूज करते हो। यूजिंग एन एंड्रॉइड फोन और एन आईओएस फोन, तो आप एंड्रॉइड या आईओएस पे टिक करोगे। Using a phone which is which whose parent company is in China और इंडिया, ठीक है, मतलब ओवरऑल मोबाइल फोन के ऊपर सर्वे कर रहे हैं तो एक क्वेश्चनर है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, उसमें आपको आंसर देना है, दैट्स इट। और लास्ट है investigation through enumerators, this method generally employed by the government for population census. तो एन्यूमरेटर्स लोगों को पकड़ पकड़ के हम लोग क्या करते हैं, सर्वे कंडक्ट कराते हैं। जैसे कि जनरली जो पॉपुलेशन का सेंसस होता है जो हर दस साल में एक बार होता है इंडिया में, ये इसी के थ्रू होता है, एन्यूमरेटर्स के थ्रू। क्लियर हो गई सबको बात? फटाफट से बताओ, क्या आपको methods of collection of primary data clear है? यस भैया। चलो आज का अपना ये लास्ट टॉपिक होगा, methods of collection of secondary data. तो इंफॉर्मेशन कलेक्टेड थ्रू न्यूज़पेपर और पीरियोडिकल, न्यूज़पेपर या पीरियोडिकल से उठा लो, ठीक है, न्यूज़पेपर या पीरियोडिकल से उठा लो। Information obtain from publication of trade associations, trade association वाले जो पब्लिकेशन लाते हैं उसको ले लो, वो भी सेकेंडरी डेटा है। Information obtain from research paper publish by university department research bureau such as UGC, university grant commission. तुम लोग को पता है ना, जो पीएचडी वाले बच्चे होते हैं या जो एमकॉम मतलब मास्टर्स के जो बच्चे होते हैं, उन लोग एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। अब वो प्रोजेक्ट कैसा प्रोजेक्ट होता है? वो प्रोजेक्ट ऐसा प्रोजेक्ट होता है कि वहां पर आपको अपनी रिसर्च खुद से, ठीक है, अपनी आपको रिसर्च कंडक्ट करनी पड़ेगी और उस रिसर्च पेपर को आपको देना पड़ेगा एज अ प्रोजेक्ट। और लिटरली गाइस मैं तुम लोग को बता रहा हूँ, लेवल बता रहा हूँ मैं तुम लोग को, मैं बनाया हूँ मैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ। प्लेगरिज्म टेस्ट करवाना पड़ता है, और प्लेगरिज्म टेस्ट मतलब होता है कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो पूरा ओवरऑल मिला के इंटरनेट, कोई ऐसे नॉर्मल डेटा, लोकल डेटा, कोई भी डेटा मिला के टेन परसेंट से ज्यादा कॉपीड नहीं होना चाहिए। और अगर वो दस परसेंट ज्यादा कॉपीड रहा, प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो जाएगा। भाई साहब उसको दस परसेंट से कम रखना है तुम लोग को। तुम लोग को अभी अंदाजा नहीं हो रहा होगा, अगर तुम्हारी जिंदगी में कभी ये आ, मोड़ आएगा जहां तुमको प्लेगरिज्म टेस्ट कराना पड़े, तब तुम लोग को पता चलेगा। भाई हम लोग पूरा टाइप करके बनाया प्रोजेक्ट, पूरा प्रोजेक्ट टाइप करके बनाया हम लोग। क्यों? क्योंकि we can not bear to copy from anywhere, और also the data should be collected from primary sources. तभी तो भाई सेकेंडरी सोर्सेज से लेंगे तब तो कॉपी आ ही जाएगा, सोच लो, ठीक है। Information obtained from official publication of central, state, local government, crop statistics, industrial statistics, trade and transport, वही सब है, गवर्नमेंट पब्लिकेशन से ले लो। और information obtained from official publication of foreign government और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो ओवरऑल तुम लोग को एक ही चीज दिख रहा होगा कि सेकेंडरी डेटा हम कहीं से उठा रहे हैं, हम खुद कुछ भी नहीं कर रहे हैं। हम या तो न्यूज़पेपर पीरियोडिकल से ले रहे हैं, या तो ट्रेड एसोसिएशन के पब्लिकेशन से ले रहे हैं, या तो यूनिवर्सिटी पब्लिकेशन से ले रहे हैं, या तो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से ले रहे हैं, और या तो कोई फॉरेन गवर्नमेंट से ले रहे हैं। क्लियर हो गई बात?
बताओ, is it clear to you all? बोलो बच्चों। ओके, तो बस यहाँ तक। अब थ्योरी लेक्चर है तो मैं इसको ज्यादा हैवी नहीं लेके जाऊंगा, ठीक है। Let's take it very slowly, slowly लेके चलेंगे, ऐसा कुछ ऐसा फास्ट वाली बात नहीं है, ठीक है। बाकी इतना जो भी चीज हुआ है तुम लोग रिवाइज करके आना, और इस नोट्स में मेरे को अभी स्टिल कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन करने बाकी हैं, इसलिए मैं अभी तुम लोगों को इसको नहीं प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, पर sooner I am going to provide it, like कल तक दे दूंगा, ठीक है, या फिर आज तक, ठीक है। I am going to provide you this notes, है ना, और even it is going to be present in your Google Drive, ठीक है। If you are in a recorded format तो आपके गूगल ड्राइव में ये नोट्स प्रेजेंट होंगे, तो टेंशन मत लो इसका, ठीक है। तो चलो आज की क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। God bless you, take care and bye bye.